हलो गाईज आप सभी का स्वागत है विवेक मिस्तरा ट्रेडिंग में मैं आपको आज कुछ बताने वाला नहीं हूँ आज हम लोग बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक पे बात करेंगे कि कैसे मैंने अपने फर्स्ट एन लेक कम्पलीट किये वो भी एक कम्पनी में इंवेश्ट करके क्या अप्स और क्या डाउंस देखने को मिले मुझे क्या-क्या गलतियां रही तो वीडियो को सुरू से यहन तक देखिएगा छोटी सी वीडियो में मैं आपको पूरा एक्स्प्लेइन करने वाला हूँ कि क्या गलतियां हुई थी और क्या-क्या बातों का मैंने ध्यान रखा जो इतना अच्छा प्रॉफिट बनाया है एक ही कम्पनी में इंवेश्ट करके तो चलिए सुरू कर लेते हैं तो दोस्तों देखिए जो जिस कम्पनी में मैं इंवेश्ट किया था वो रिलाइंस किया है और वो टाइम था लगभग 23 मार्च को जब मैंने इसको बाई किया था 890 के रुपीज पे तब ये कम्पनी 890 के रुपीज पे चल रही थी और मैंने इसकी 700 कॉंटिटी बाई किया था ठीक है तो अब देखिए इसका क्या था सभी लोग बोल रहे थे कि कोविड चल रहा है लॉक डाउन लग गया है कम्पनी और डाउन जाएगी आपको इन्वेश्ट नहीं करना चीए था इस टाइम पे बट मैं पूरा रिसर्च किया था अच्छे से टेकनिकली उस पे सब कुछ पदा किया था कि कम्पनी काफी अच्छी डील आने वाली है कम्पनी के पास में तो अगले दिन ही 940 पे गया वो प्राइज उसका ठीक है और उससे अब अब भी गया बट फिर लोगों ने कहा कि अब बेस दे वनना बहुत रिस्क होगा और भी सलाहकार जो थे मेरे फ्रेंड्स वो भी बोल रहे थे कि यार इस टाइम पे आपको मिस्रा जी कहां इन्वेस्ट कर दिये बहुत गलत किये ठीक है तो अगले दिन मैंने कहा नहीं यार अभी बन के चलते हैं कोई इसमें लॉस का डील नहीं है डिलेवरी पे ले रखा है हमने अगर लॉस भी जाएगा तो हमने इस्टॉप लॉस अर्जेश्ट कर रखा है वहां तक जाएगा तो निकाल लेंगे तो अगले दिन जो कंपनी है काफी अप गई काफी अप का मतलब है कि उसने 1140 तक का प्राइस कवर किया ठीक है तो लोग कह रहे हैं कि अभी देखे इतना जब रिकवर होके प्रॉफिट बन चुगा था तो लोग कह रहे थे कि अब निकाल लेना चाहिए मैंने कहा है जब इतना ज़्यादा पैसे जोक रखे हैं तो थोड़ा और वेट करते हैं मेरा कोई ये परपेस नहीं था स्विंग ट्रेडिंग या वन वीक की ट्रेडिंग नहीं किया है मैंने डिलेवरी पे लिया है तो इसको काफी टाइम तक होल्ड करने के लिए लिया है तो उसके बाद काफी इतनी बड़ी मूमेंट के बाद कंपनी में डाउंस आया जायर सी बात है कोई कंपनी इतना ज़्यादा उच्छाल मारती है तो उसमें एक-दो दिन ड्राउन ट्रेंड बनते हैं तो नीचे गिरने लगा तो फिर एक 1022 रुपे पे आया ये प्राइज इसका तो फ्रेंड्स बोलें लगे और भी घर के लोग की इतना ज्यादा रिस्क मतलो मतलब अभी ट्रेंड इसका ड्राउन जाएगी अब कंपनी काफी ग्रो कर चुकी वो इन्वेस्ट किये उस टाइम पे इसलिए इतना मुवमेंट दिखाई तो मैं अपना फिक्स था कि इसको एक अच्छे प्राइस पर ही मेरे को पहार आना है तो मैंने बिलकुल इसमें से निकला नहीं और मैं हर दिन चाट देखता रहा बस कि ग्रो करे और ग्रो करे फिर ये के उपर गई ठीक है अगले दिन फिर कंपनी ग्रो पे ही रही ग्रीन पे रही फिर नाइन अप्रेल को भी ग्रीन पे रही फिर उसके बाद फिर से थोड़ा उसमें डाउन फाल आया क्योंकि कंपनी ग्रो की और मुझे पता है कि कोई कंपनी अप जाएगी तो उसमें एक द दिन का वेट करना था तो अगले दिन का वेट किया तो वहां से क्या है company down की बजाए अप गई तो मैं सुचा कि अभी इसमें और लंबा मूमेंट आने का time है तो उसके बाद 23 अप्रैल को फिर उसके बाद 23 अप्रैल को एक गजब मूमेंट आई पता लगा कि company में बहुत यद खुली उसके बाद उसने 1382 का मूमेंट दिखाया 1382 रुपए का मूमेंट दिखाया फिर उसके बाद मेरे को पता है खवर काफी अच्छी थी उस टाइम पे कि वो फेस्बुक से और रिलाइंस का कुछ इन्होंने बात किया है ठीक है गेम का भी इन्होंने कर रखा था तो उस 1383 रुपए पे 24 अपरेल को गई यह कंपनी फिर उसके बाद इतनी ज्यादा मूमेंट थी अब मुझे पता था कि अब यह कितना भी डाउन जाएगा तो थाटीन हंटर से अब जाएगा ठीक है तो अगर इतने पर रहा तो मैं इसको सेल कर दूंगा पूरा मूड में था कि अब सेल कर दूंगा बट कंपनी थोड़े ही टांग ज्यादा डाउन जाने की बजाए कंपनी ने फिर अपर मूमेंट दिखा है तो फिर मैंने इसका चार्ट इनलाइस किया और देखा कि यह तो एकदम अपना पूरा सबसे हाई पे चल रही है जो कंपनी का अपना रिकॉर है उसको भी ब्रेक कर सकती है कंपनी इसमें काफी अच्छी इन्वेस्मेंट आ रही है ठीक है तो इस तरीके से था फिर यह कंपनी में थोड़ा अप डाउन थोड़ा अप डाउन चला पूरा में का महीना उसके बाद जून से फिर इसमें ग्रोथ दिखी कि अब यह फोटी 19 जून को इसमें एक और इंवेस्मेंट होती है बहुत बड़ी फिर वहां से इसको एकदम गजब का बूस्ट मिलता है और यह कंपनी जाके 783 का टारगेट अचीव करती है 19 जून को जो की काफी अच्छी मुवमेंट थी इस कंपनी के लिए और सभी लोग हैरान थे कि अभी तक इसने सील नहीं किया है मैंने कहा था लोगों को कि आप भी अगर इसमें सही टाइम पे इन्वेस्ट करते हैं तो आपको मुनाफ़ा मिलेगा तो इस टाइप की मुवमेंट रही उसके बाद तो कंपनी ने कभी लोका साइन कमी दिखाया 15 को भी 15 जुलाई को इसने थोड़ा सा ज्यादा डाउन का दिखाया था 1800 पर मुझे पता था कि इसना इसने जब 19 जून को 783 पर बंद हुई थी तो उससे अब अब है जो क्लोज हुआ है इसका ठीक है तो इसलिए मेरे को कोई इसमें ज्यादा रेस का दिक्कत नहीं था कि हां कंपनी उतना तो प्राफिट बना के देगी तो मैं इसम अब ट्रिंड मारा ठीक है तो इसने 2000 का प्राइफ चेक कर लिया इसने तो सभी लोग कहने लगे कि अब तो मुमेंट बन चुका है सील करने का तो मैं इस पे मेरा भी इद्दम पूरा बन चुका था फिर तभी उसी टाइम पे ख़बर आई कि सिल्वर लेके मतलब जो CEO हैं उन्होंने भी कंपनी में इन्वेस्ट करने का प्लान बनाया है उसके बाद ख़बर का ही था कि फिर मैं सुचा कि अब सेल नहीं करते हैं क्योंकि तीन अगस्त को इसका प्राइस काफी डाउन गया 2004 रुपीज पे आ गया मुझे लगा कि लगता है कि ख़बर जूठी थी क् कि उस टाइम पे इन्वेस्ट किया नहीं था बस ख़बर ख़बर में था बट मैं रुका रहा कि चलिए आज तो रुख जाते हैं कल ही सेल करेंगे कल थोड़ा लॉस अगर चलेगा तो देह लेंगे बट फोर अगस्त को इसने बहुत तगड़ी मुमेंट दिखाई कंपनी और इसका जो प्राइज है वो एकिस सो शिक्ष्टी टू पे जाके बंद हुआ ठीक है तो मैंने समझ लिया कि हां सच में सायद इन्वेस्टमेंट होगी फिर मैंने न्यूस पर पूरा अच्छे से रिसर्च किया कि हां सिल्वर लेके जो सी यू हैं उन्होंने बात उत कर र तो उसी पर मूमेंट करता रहता था फिर नाएन सितम्बर को जो इंवेस्मेंट की बात थी वो सही हुई और इंवेस्मेंट किया उन्होंने ठीक है उसके बाद कंपनी का जब न्यूस आई कि हाँ इन्वेस्मेंट हो चुकी है बहुत तगडी मूमेंट आई उसके बात कि जब वो पक्का सियोर हैं कि वो इन्वेश्ट करने वाले हैं तो फाइनली मैं 10 सितंबर को 2300 पे इसको सेल किया तो ये थी पूरी अपसाइड जर्नी जो होप आपको इससे कुछ सीखने का मिलेगा तो इस तरीके से मैंने इसमें प्रिलाइंस कंपनी से एकी कंपनी से 10 लैक के किसी को फॉल्ट अपने माइंड सेट रखिए तभी वरना आप जल्दी सेल करने के चक्कर में तो लेस प्रॉफिट अचीब करेंगे यह सब चीजें ध्यान रखी जाती है सेर मार्केटिंग में वैसे भी मुझे पता था कि कोविट का चल रहा है बट कंपनी काफी अच्छ अगर आप नए है तो सब्सक्राइब कर लीजिए